केजीएफ को Rockey ने ऐसा पावरफुल एम्पायर बना दिया है कि गैंगस्टर के साथ साथ अब गवर्नमेंट के मिनिस्टर्स भी Rockey से डरने लग गए हैं। लेकिन रमिका सेन जो अब प्राइम मिनिस्टर बनकर सत्ता में आ चुकी है, Rockey को मारने के ऑर्डर्स दे देती है। लेकिन किसी की भी हिम्मत नहीं होती कि वो Rockey को मारने के बारे में सोच भी सके। इसलिए रमिका सेन एक सीक्रेट मीटिंग बुलाकर Rockey को मारने के लिए इंडियन आर्मी को केजीएफ पर हमला करने भेजने का फैसला कर लेती है। लेकिन पूरी आर्मी को भेजने से पहले आर्मी और सीबीआई केजीएफ पर एक टीम बनाकर हमला कर देते हैं, लेकिन Rockey उनको केजीएफ के बाहर ही रोक लेता है और Rockey के एटीट्यूड से ही डर कर वो लोग वहां से वापस चले जाते हैं। अब जब कोई भी Rockey को मार या पकड़ नहीं सकता तो रमिका सेन जो ये जानती है कि Adheera जिंदा है और अपने भाई सूर्यवर्धन की मरने के बाद Adheera ने ही Rockey के हाथों अपने भतीजे गरुड़ा को मरवाया है, वो Adheera अब Rockey को मारकर केजीएफ पर राज करने के अपने पुराने सपने को पूरा करना चाहता है। रमिका सेन Adheera से मिलकर उससे एक डील करती है। रमिका सेन Adheera से कहती है कि अगर Adheera Rockey को मार दे तो रमिका सेन Adheera पर लगाए गए सभी जुर्म माफ़ कर देगी और Adheera को केजीएफ के बिजनेस में भी पार्टनर बना लेगी। मतलब रमिका सेन केजीएफ को गवर्नमेंट प्रॉपर्टी बनाना चाहती है और केजीएफ के बिजनेस को खुद संभालना चाहती है। रमिका सेन चाहती है कि Adheera उसका साथ केजीएफ पर कब्जा करने में दे और बदले में रमिका सेन Adheera को केजीएफ के लीगल बिजनेस का पार्टनर बना देगी। Adheera रमिका सेन का प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेता है। इधर Rockey ने रीना देसाई से शादी कर ली है और अब रीना भी Rockey के साथ केजीएफ में ही रहती है। एंड्रयू शेट्टी, कमल, विराट और राजेंद्र देसाई Rockey के लिए ही काम करते हैं। Adheera रमिका सेन के साथ मिलकर Rockey के खिलाफ प्लान बनाता है। Adheera पहले दुबई के इनायत खलील को इंडिया बुलाता है। Adheera रमिका सेन के साथ मिलकर बनाए गए प्लान के मुताबिक इनायत खलील के साथ मिलकर केजीएफ पर रात के अंधेरे में हमला करने वाला है, लेकिन असल में Adheera डबल गेम खेल रहा है। Adheera Rockey को मारने के बाद रमिका सेन को भी मारना चाहता है, इसलिए Adheera इनायत खलील को केजीएफ पर हमला करने इनायत खलील की आर्मी के साथ भेज देता है और खुद रमिका सेन को मारने चला जाता है। एंड्रयू शेट्टी, कमल और विराट भी केजीएफ में चले जाते हैं। इधर रमिका सेन प्लान के मुताबिक Rockey के खिलाफ डेथ वारंट इशू कर देती है और इंडियन आर्मी को केजीएफ पर हमला करने भेज देती है। लेकिन जब इंडियन आर्मी केजीएफ पर हमला करने जाती है तो ना तो वहाँ Rockey होता है और ना ही वहाँ के मजदूर। इनायत खलील को और उसकी आर्मी को इंडियन आर्मी मार देती है और केजीएफ में ही वो लोग मर जाते हैं। इधर उस हमले में एंड्रयू शेट्टी, कमल और विराट भी केजीएफ में ही मर जाते हैं। इधर जब Adheera रमिका सेन को मारने जाता है तब वहाँ Rockey आ जाता है। असल में ये प्लान Adheera और रमिका सेन का नहीं बल्कि रमिका सेन और Rockey का बनाया हुआ है। Rockey सरेंडर करने के लिए तैयार हो गया था, लेकिन रमिका सेन Adheera, इनायत खलील, एंड्रयू शेट्टी, कमल और विराट को मारकर केजीएफ को हमेशा के लिए गवर्नमेंट प्रॉपर्टी बनाना चाहती थी। इसलिए रमिका सेन ने Rockey के साथ मिलकर ये सारा प्लान बनाया। अब Adheera और Rockey के बीच में ज़बरदस्त फाइट होती है और Adheera Rockey के हाथों मारा जाता है, लेकिन लोगों को लगता है कि Adheera को रमिका सेन के गार्ड्स ने ही मारा है। रमिका सेन के कहने पर Rockey हमेशा के लिए अंडरग्राउंड हो जाता है। अब ये कोई नहीं जानता कि Rockey कहाँ है, वो जिंदा भी है या नहीं, लेकिन लोगों ने Rockey की प्रतिमा बनाकर उसको पूजना शुरू कर दिया है और केजीएफ हमेशा के लिए गवर्नमेंट प्रॉपर्टी बन गई है। तो दोस्तों, हमारी आज की ये वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका thanks.